देखिए अमीश भाई, जहां तक मालेगांव ब्लास्ट का सवाल है, कुछ सनसनीखेज विषय आपको यहां जानना चाहिए, आपके चैनल के माध्यम से लोगों तक भी पहुंचाना चाहूंगा। दो ब्लास्ट हुए थे मालेगांव में, 2006 में ब्लास्ट हुआ था, 2008 में ब्लास्ट हुआ था। 2006 में जो ब्लास्ट हुए थे तो नौ लोग, नौ लोग गिरफ्तार हुए थे। उस समय शब्बीर करके एक व्यक्ति था जो पाकिस्तान का फ्रंट था, LET का फ्रंट था, उसे गिरफ्तार उस समय की पुलिस ने किया था। मगर 2008 में जब ये ब्लास्ट हुआ, इन तमाम लोगों को छोड़ दिया गया और हिंदू आतंकवाद का अमली जामा पहनाने की एक साजिश रची गई और आज इस साजिश पर से पर्दा उठा है। दूसरा विषय है, आप याद करिए समझौता एक्सप्रेस ब्लास्ट भी हुआ था। समझौता एक्सप्रेस ब्लास्ट में UNSC, United Nation Security Council और यूनाइटेड स्टेट्स का जो सिक्योरिटी बॉडी है, इन दोनों ने आरिफ कासमानी नामक पाकिस्तान के एजेंट को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया था। दुखद विषय है, ये सब कुछ जानते हुए भी भारत की तत्कालीन सरकार ने उस समय हिंदुओं के नाम पर हिंदू आतंकवाद का तमगा लगाने की कोशिश की थी। 26/11 भी ठीक उसी प्रकार, आप याद करिए 26/11 में भी, ये तो शुक्र है तुकाराम ओंबले ने जो आतंकवादी कसाब था उसे पकड़ लिया, वरना आतंकवादी कसाब को मौली, लाल रंग की मौली हाथ में पहनाकर भेजा गया था और उसका भी नाम एक हिंदू नाम रखा गया था, क्योंकि बाद में जो दिग्विजय सिंह कह रहे थे 26/11 आरएसएस की साजिश, हिंदुओं की साजिश, उसे भी हिंदू आतंकवाद की कैटेगरी में डालने का साजिश था। इतने ही नहीं अमीश भाई, आप चौंक जाएंगे, आर एस आरवीएस मणि, ये ब्यूरोक्रेट थे होम मिनिस्ट्री में, उनके ऊपर सिगरेट गोदा गया।
जी, मैंने उनका इंटरव्यू करा है। बिल्कुल।
सिगरेट गो, आपने इंटरव्यू किया है, मैंने वो इंटरव्यू देखा है। आरवीएस मणि के ऊपर सिगरेट गोदा गया, उस समय के एसआईटी ऑफिसर सतीश वर्मा ने सिगरेट से गोदा ताकि इशरत जहां पाकिस्तान से जुड़ी हुई थी उस विषय को वो सच्चाई एफिडेविट में ना रखे। और जीके पिल्लई जो कि उस समय के होम सेक्रेटरी थे, उन्होंने भी इंटरव्यू में कहा कि जो पहला एफिडेविट हमने कोर्ट में दिया था उसमें हमने कहा था कि पाकिस्तान आतंकवादी है इशरत जहान, मगर चिदम्बरम ने खुद अपने हाथों से उस लाइन को काटा और सेकंड एफिडेविट कोर्ट में भर्ती किया।
जी। जी। जी।
आप सोचिए, हिंदुओं को आतंकवादी साबित करने के लिए ये कुछ भी करने के लिए तैयार थे। ये हिंदुओं से इतनी नफरत करते हैं, इतनी नफरत करते हैं कि किसी भी कीमत पे हिंदू आतंकवाद को यहां पर स्थापित करना है।
मैं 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 शादाब का रिएक्शन एक ले लेता हूं इसके ऊपर। जी जी जी।